Welcome to my channel the spice kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसान सी रेसिपी जिसका नाम है Matar paneer, और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है क्योंकि आज हम इसे प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो झटपट से तैयार हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। Thank you.
Pressure cooker में हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें हम कटा हुआ अनियन डाल देंगे। ये दो बड़े अनियन हैं। अनियन को अच्छी तरह से भुनना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अनियन को अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। सब्ज़ी में बहुत अच्छा स्वाद आता है। अब हम इसमें ग्रेटेड टमाटो डाल देंगे। ये चार टमाटो हैं। इसे भी अच्छी तरह से भुन लीजिए, कुक कर लीजिए। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देंगे। नमक, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। मसालों को कुक कर दीजिए। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और दस मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर ढककर रख दीजिए। तो onion and tomato properly cook हो जाएगा और सॉफ्ट भी हो जाएगा। ये ढक्कन लगा दिया दस मिनट के लिए। ये दस मिनट बाद मैंने खोला है। देखिए अनियन और टमाटो दोनों दोनों तैयार हैं। अब इसमें कटा हुआ paneer डाल दीजिए, पीस भी डाल दीजिए। ये फ्रोज़न पीस हैं, अगर आपके पास फ्रेश पीस हैं तो वो भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। ये इनफ है पानी। अब इसे हम ढककर दो विसिल तक मीडियम फ्लेम पे रख देंगे।
ये दो विसल हो जाएगी तो प्रेशर निकाल के हम उसे खोलेंगे। ये देखिए दो विसल हो चुकी है, अब हम इसे खोल रहे हैं। ये हमारा Matar paneer तैयार हो चुका है। देखिए हो गए तैयार झटपट से। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.